हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको कराऊंगी Temsula AO की दीज हिल्स कॉल्ड होम। तो इस स्टोरी को कई छोटी छोटी स्टोरीज़ के द्वारा बताया गया है, मतलब इसमें दस छोटी छोटी स्टोरीज़ हैं जिसके द्वारा इस पूरे पूरी मतलब पूरी नॉवल को बताया गया है। इसमें आपको जो छोटी छोटी स्टोरीज़ हैं उनसे ही थीम निकालना है और उसी से आपकी कहानी को पूरा करना है। तो ये स्टोरीज़ मैं आपको डिटेल में भी बताऊंगी, पर फिलहाल में ताकि ये वाली दीज हिल्स कॉल्ड होम पूरा हो जाए इसके लिए आपको शॉर्ट में बताऊंगी। ये स्टोरी बताती है कि कैसे नागालैंड के लोगों ने अपनी सेल्फ आइडेंटिटी के लिए आर्म्ड फोर्सेस से लड़ाई की और इस लड़ाई में ना सिर्फ जान और मान की हानि हुई बल्कि औरतों के सम्मान की भी धज्जियां उड़ाई गई। कहानी बताती है कि किस तरह लोग ऐसे समय में भी अपनी लालसाओं की पूर्ति करने का अवसर ढूंढते हैं जब सब तरफ खून खराबा, मार काट, हिंसा फैले हुए हों। इस कहानी का मेन उद्देश्य नागालैंड में हुई हिंसा को उजागर करना है। मानव अधिकारों की रक्षा के लिए नागा पीपल को कितनी आर्थिक राजनीतिक हानि झेलनी पड़ी। नागालैंड में करीब दो मिलियन लोग रहते थे जो तिब्बतन बर्मीज ट्राइब्स के थे। 1950 से ही ये लोग अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे थे। ओके, इस उपद्रव की कहानी बहुत ही दर्दनाक रही है। नागा पीपल के साथ लगातार अत्याचार हो रहे थे और उनकी आवाज़ किसी तक नहीं पहुंच रही थी। तब टेमजुला जैसे कई राइटर सामने आए उन जिन्होंने पब्लिक के सामने नागालैंड की सारी सिचुएशंस को रखा। जो वायलेंस नागालैंड में हो रही थी वही इस स्टोरी का मेन थीम है, जिसे अलग अलग रूपों में दिखाया गया है। लिटरेचर ने राइटर को एक प्लेटफॉर्म दिया वहाँ की स्थिति को उजागर करने का। उस समय लिटरेचर ने वहाँ पर शांति स्थापित करने में बहुत ही मेजर रोल प्ले किया। Temsula AO ने नागालैंड की कहानी को छोटी छोटी कहानियों में बांटकर वहाँ की सिचुएशन को दिखाने की कोशिश की है। टेमजुला के दिमाग पर भी बहुत असर पड़ा था वहाँ की कहानियों से। जब वो अपनी आधी से ज़्यादा उम्र पर पहुँच गई तो उन्होंने सोचा कि अब इस मतलब वहाँ की सिचुएशन को एक कहानी के रूप में व्यक्त किया जाए। उनकी दीज हिल्स कॉल्ड होम के लिए उन्हें पद्मश्री अवार्ड मिला, साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला और मेघालय गवर्नमेंट की तरफ से भी उन्हें इनाम मिला था। तो इसकी जो पहली कहानी है जिसमें टेमजुला ने वहाँ की वहाँ की जो दर्दनाक स्थिति है उसको बयां किया है, वो है पहली जंगल मेजर। ये एक छोटा सा पार्ट है दीज हिल्स कॉल्ड होम का, इसलिए इसका यहाँ पर मतलब बस थोड़ा सा ही आपको समरी दूंगी मैं। यहाँ पर एक जो हीरो होता है पुनाबा होता है, वो अपने नागा पीपल की आज़ादी के लिए अंडरग्राउंड एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होता है। पुनाबा अपनी वाइफ कैथिला से भी कभी कभी मिलता है क्योंकि वो एक सीक्रेट ग्रुप का मेंबर है और ज़्यादातर उसे जंगल में रहना पड़ता है। पुनाबा कई पुनावा जैसे कई लोग इस लड़ाई में शामिल होते हैं। एक बार पुलिस उनके यहाँ पूछताछ के लिए जाती है, आर्म्ड फोर्सेस उनको बंदी बना लेती हैं, उनके खेत को आग लगा देती है, उनके घरों से उन्हें निकाल दिया जाता है, औरतों के साथ गलत हरकतें की जाती हैं, उनके ज़ख्मों पर मिर्च लगाई जाती है, उन्हें उल्टा लटकाकर पूछताछ की जाती है। एक बार पुनावा अपनी वाइफ से मिलने जाता है, तभी फोर्सेस भी वहाँ पहुँच जाती हैं और कैथिला अपनी बुद्धि से पुनावा और विलेज को बचा लेती है। अगली स्टोरी है thelastsong, जिसमें अपेनियो एक लड़की है जिसका आर्म फोर्सेस गैंग रेप करती हैं। इस स्टोरी में बताया गया है कि बच्चे और औरतों की स्थिति उस वक्त कितनी ज़्यादा बदतर हो गई थी। आर्मी का कैप्टन अपेनियो को भीड़ में से खींचकर घसीटता हुआ बाल पकड़कर उसे चर्च की बिल्डिंग में ले जाता है और उसका रेप करता है और बाकी बचे हुए सोल्जर्स को उस पर कोई तरस नहीं आता है, बल्कि वो अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे होते हैं कि कैप्टन के बाद इस औरत का फ़ायदा उठाने का फिर उनको अवसर मिलेगा। तो इस तरह से वो हिंसा हुई औरतों के दिमाग पर बहुत ही तगड़ी छाप छोड़ जाती है। अगली स्टोरी है curfew man, जिसमें सटेम्बा एक कांस्टेबल है, असम पुलिस में होता है वो। उसके घुटने टूटने के बाद उसे आर्मी की जॉब छोड़ देता है, पर वो आर्मी का जासूस बन जाता है। वो कई लोगों को पकड़वाता है और आर्मी उसका और आर्मी जिन लोगों को वो पकड़ पकड़वाता है उनका एनकाउंटर कर देती है। वो पहले से ही बेचैनी की हालत में होता है, वो ये सब खून खराबा देखकर उसका मन खुश नहीं हो रहा होता है। इस इस एनकाउंटर के बाद वो और भी ज़्यादा मेंटली अनस्टेबल सा हो जाता है। फिर वो आर्मी के लिए काम करना छोड़ देता है। इस कहानी में दिखाया गया है कि हर व्यक्ति वहाँ अपनी इच्छा से आर्मी ज्वाइन नहीं करता, बल्कि उसके सामने ऐसी सिचुएशन खड़ी कर दी जाती है कि या तो वो आर्मी ज्वाइन करे या फिर अंडरग्राउंड ग्रुप्स को ज्वाइन करे और फिर आर्मी के हाथों इनकाउंटर हो जाए उसका। ऐसी अगली स्टोरी है thenight, जिसमें एक लड़की एक नाजायज़ औलाद को जन्म देती है। उसका लवर उसे ये कहकर छोड़ जाता है कि उसे चाइना की अंडरग्राउंड आर्मी में ज्वाइन करना है, इसलिए वो उससे अभी शादी नहीं कर सकता। ये स्टोरी बताते हैं कि कैसे औरतों को मेल का संरक्षण न मिलने पर असहाय छोड़ दिया जाता था। अगली स्टोरी है an old man remembers. इसमें शशि और इमली की स्टोरी बताई गई है। इसमें उन्हें सोल्जर बनाया जाता है और उनकी उनकी लाइफ जंगल में ही ख़त्म हो जाती है। उन्हें ज़बरदस्ती अंडरग्राउंड ग्रुप्स में शामिल कर लिया जाता है। वो बताते हैं दोनों कि जंगल की लाइफ बहुत ही भयानक और दर्दनाक होती है। जंगल में हर वक्त अंधेरा रहता है और रात होने पर तो ये और भी डर को बढ़ा देता है अंधेरा। उन्हें भूख लगी है, उन्हें ठंड भी लगी है और उन्हें ये भी नहीं पता कि उन्हें आखिर जाना कहाँ है। जंगल की आवाज़ तो वैसे ही भयानक होती है और रात बढ़ने पर उस उनके डर को वो और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। परिस्थितियाँ उन्हें अंडरग्राउंड ग्रुप का मेंबर बनने के लिए और ब्रिचुअल एक्ट करने के लिए मजबूर करती हैं।
जिसका उन्हें बाद में बहुत ज़्यादा पछतावा होता है। एक बार वो वहाँ से बचकर गांव में निकल जाते हैं, लेकिन जैसे ही वो गांव में जाते हैं तो देखते हैं कि पूरा गांव तो बिखर चुका है। लोग अपनी जान बचाने के लिए घर छोड़कर जंगलों में भाग रहे हैं। इस स्टोरी में बताया गया कि अंडरग्राउंड ग्रुप और आर्म्ड फोर्सेस के बीच कैसे तनावपूर्ण और विवादपूर्ण संबंध थे। Temsula बताते कि इन लड़ाइयों में ना कोई हारा ना कोई जीता, सिर्फ सभी लोग एक विक्टिम बन के रह गए, चाहे वो आर्म फोर्सेस के हों चाहे फिर वो ना उसके अंडरग्राउंड ग्रुप्स के हों। उन सबको बहुत ज़्यादा बेचैनी ये सब झेलनी पड़ी और बहुत ज़्यादा हिंसा के शिकार हुए। सब लोगों ने अपने अपनों को खोया, किसी ने जान माल को खोया और शांति स्थापित करने का कहीं पे कोई अवसर नहीं था। पॉलिटिकली, सोशियोकली, इकोनॉमिकली सिचुएशन बहुत ज़्यादा गिरती गई। सो थैंक यू गाइस, ये थी Temsula की कहानी। अगर आपको स्टोरी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और, और भी कोई आपको अगर वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.